Hello friends, welcome to welcome back Sarita blogs. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे। और आज मैं Chhattisgarh की संस्कृति, कुछ Chhattisgarh village style में आज की जो वीडियो है वो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देखे होंगे कि मैं चावल बना रही हूँ। ये प्रयाना सबके घरों में, Chhattisgarh में सबके घरों में इस टाइप के चूल्हे होते हैं। यहाँ तो मैं कोयले से बना रही हूँ, बट साइड में दिख रहा होगा चूल्हा और एक अंधेला है थोड़ा सा, ये लकड़ी जलाने के लिए है। तो मेरे चावल बन चुके हैं। यहाँ पे दाल, तो Chhattisgarh में अलग टाइप से अलग संस्कृति होती है, सब चीज़ ना अलग होता है। यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे संस्कृति होते हैं, तो आगे मैं वो सब लाती रहूँगी। यहाँ पे सब्जी बना रही हूँ मैं, कुछ भी आज सब्जी के बारे में वो चीज़ नहीं कर रही हूँ मैं, यहाँ पे सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रही हूँ कि ये चूल्हा जो दिख रहा है ना, ऐसे चूल्हा सबके घरों में, Chhattisgarh में लगभग सबके घरों में होता है और चूल्हे में ही खाना बनता है। आजकल तो गैस है सबके यहाँ, तो उसमें बन जाता है, लेकिन हमारी जो पुरानी परंपरा है वे चूल्हे से ही शुरुआत है, चूल्हे पे ही बनता है। तो इसी टाइप से बनता है। और काफ़ी जगह पे लाइट नहीं रहता, अंधेले पे बनता है। लेकिन है यहाँ की जो Chhattisgarh की जो लोक संस्कृति कह लीजिए या फिर कुछ भी बनाने का तरीका, अपने अपने जो संस्कृति है अपने हिसाब से अलग-अलग होती है। बहुत ही सिंपल, बहुत ही साधारण रहते हैं यहाँ के लोग। तो मैं ये दिखाने की कोशिश की हूँ कि चूल्हे पे भी यहाँ पे अच्छे-अच्छे पकवान बनते हैं, सब चीज़ अच्छे तरीके से बनते हैं। और मैं यहाँ पे सब्जी भी बना ली। तो आगे मैं कुछ और वीडियो लेकर आऊँगी Chhattisgarh के ऊपर, आप लोग देखना चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा। और आज का वीडियो कैसा लगा, अगर पसंद आया है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और सब्सक्राइब बटन के बगल में बेल आइकन है, उसको प्रेस कर दीजिएगा, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूंगी तो नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आज का वीडियो अब यहीं पे एंड करते हैं। मैं आगे भी इसी तरह से वीडियो लेकर आऊँगी Chhattisgarh की कुछ नए संस्कृति के बारे में। तब तक के लिए बाय बाय।